हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel study with Ritesh में। मैं विकास कुमार और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Bihar Paramedical में 2020 में जो chemistry सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, यानी DCECE में 2020 में जो प्रश्न पूछे गए थे आपके chemistry से, रसायन विज्ञान से, आज वो आठ प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है आपका? तो पहला क्वेश्चन है which is present in pig iron in maximum amount as an impurity. तो सबसे पहले हम लोगों को डिस्कस करना है कि पिग आयरन में सबसे मैक्सिमम अमाउंट में इम्प्योरिटी के फॉर्म में इन चारों ऑप्शंस, गिवन ऑप्शंस में से कौन सा तत्व है या एलिमेंट जो पाया जाता है अधिकतम मात्रा में। तो हिंदी में है कौन सा तत्व जो अधिक, जो अशुद्धता के रूप में अधिकतम मात्रा में कच्चा लोहा में मौजूद होता है, यानी पिग आयरन में। तो चार ऑप्शन है आपके। पहला ऑप्शन है कार्बन, दूसरा ऑप्शन है सिलिकॉन, तीसरा है फास्फोरस एंड चौथा है मैंगनीज। तो सबसे पहले हमको जानना ज़रूरी होगा कि पिग आयरन क्या होता है और पिग आयरन में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं। तो पिग आयरन में carbon, silicon, phosphorus, manganese, sulphur, titanium, इन टाइप्स के तत्व पाए जाते हैं। और यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा है कि इन गिवन ऑप्शंस में से चार तत्वों में से कौन सा सबसे अधिक मात्रा में होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एनसीईआरटी का आपको एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर सिक्स क्लास ट्वेल्थ का बुक खोलना होगा और वहाँ पेज नंबर 156 में आपको ये दे रखा है दूसरा पैराग्राफ में पिग आयरन और wrought iron and cast iron के बारे में कि कितना परसेंटेज में पाया जाता है। तो इसके लिए आपको chapter number six class twelfth page number 156 में सेकंड पैरा में रॉट आयरन यानी आपका, अ, पिठवा लोहा एंड कास्ट आयरन यानी आपका ढलवा लोहा और पिग आयरन मतलब कच्चा लोहा, इन तीनों के बारे में दे रखा है। क्योंकि प्रश्न इस बार पिग आयरन से पूछा है, हो सकता है अगली बार रॉट आयरन यानी आपका पिठवा लोहा या कास्ट आयरन या ढलवा लोहा पे पूछे और उसमें कितने परसेंटेज में पाया जाता है कौन सा तत्व, उससे क्वेश्चन बन जाए। तो पहले हम लोग इस क्वेश्चन को देख लेते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले पिग आयरन में क्या-क्या पाया जाता है। तो पिग आयरन में आपका carbon, silicon, phosphorus, manganese, sulphur, titanium ETC पाया जाता है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे बताना है इन चारों ऑप्शंस में से सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा एलिमेंट आपका इम्प्योरिटी के फॉर्म में होगा। तो सबसे ज़्यादा आपका होगा कार्बन। कार्बन इसलिए होगा क्योंकि कार्बन की सबसे ज़्यादा मात्रा होती है रॉट, आ, आपके पिग आयरन में। तो वो कितनी होती है, फोर परसेंट, फोर परसेंट के आसपास आपका कार्बन प्रेजेंट होता है पिग आयरन में। सिलिकॉन, सिलिकॉन उससे थोड़ा कम रहता है, यानी वन परसेंट से लेके थ्री परसेंट तक प्रेजेंट होता है सिलिकॉन पिग आयरन में। अब फास्फोरस का चलिए जान लेते हैं। तो फास्फोरस आपका कितना रहता है, जीरो पॉइंट वन परसेंट से लेके टू आपका टू परसेंट तक होता है फास्फोरस। और मैंगनीज आपका कितना होता है, तो मैंगनीज आपका होता है, यहाँ लिख रहा हूँ, मैंगनीज आपका होता है जीरो पॉइंट टू से लेके जीरो पॉइंट टू से लेके जीरो पॉइंट टू से लेके आपका होता है वो टू थ्री परसेंट। तो क्लियरली हमको यहाँ दिख गया कि सी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो C is your correct answer, यानी कार्बन, कार्बन सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होगा। तो आइए अब लास्ट यानी चौथा मैंगनीज के बारे में देख लेते हैं। मैंगनीज के बारे में यहाँ पे देखना है कि कितने मात्रा में पाया जाता है। तो मैंगनीज आपका जीरो पॉइंट टू परसेंट से लेके टू थ्री परसेंट तक आपका पाया जाता है। तो चारों को देखने के बाद हम लोगों को पता चलता है कि कार्बन सबसे ज़्यादा यानी फोर परसेंट सबसे ज़्यादा मात्रा में कच्चे लोहे यानी पिग आयरन में पा-, पाया जाता है। तो ये क्वेश्चन हम लोगों का क्लियर हो गया। मैंने ऑलरेडी आपको चैप्टर और पेज नंबर भी बता रखा है विद क्लास कि कहाँ से एनसीईआरटी में से ये प्रश्न पूछा गया। तो चलिए अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं आपका। तो नेक्स्ट सवाल आपका है कि which is the most common oxidation state of lanthanide seen in the compound of lanthanides. तो लेंथेनाइड्स के यौगिक में दिखाए जाने वाले लेंथेनाइड के सबसे आम ऑक्सीकरण की स्थिति कौन सा है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि plus four, plus five, plus two या प्लस थ्री, इनमें से कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट आपका जो लेंथेनाइड्स में मोस्ट कॉमन में पाया जाता है। क्योंकि आप जब देखिएगा ऑक्सीडेशन स्टेट्स यानी एफ ब्लॉक्स का बारे में बात हो रहा है, लेंथेनाइड्स यानी एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये जो आपको मिलेगा ये आपको कौन से चैप्टर में मिलेगा? तो ये चैप्टर नंबर एट का प्रश्न है, chapter number eight class twelfth का एनसीईआरटी से, chapter number eight class twelfth का एनसीईआरटी यानी डीएनएफ ब्लॉक का एलिमेंट्स, वहाँ से ये प्रश्न पूछा गया है। टॉपिक नंबर भी मैं बता दे रहा हूँ, आप एक बार जाके एनसीईआरटी के बुक को ज़रूर खोलिए। टॉपिक नंबर है एट पॉइंट फाइव पॉइंट थ्री यानी ऑक्सीडेशन स्टेट करके दे रखा है। वहाँ से एक पैराग्राफ में बहुत अच्छे तरीके से समझा रखा है कि क्यों मोस्ट कॉमन स्टेट होता है कौन सा, यानी प्लस थ्री होगा आंसर। क्यों होगा ये उसमें अच्छे तरीके से समझा रखा है, क्योंकि मोस्ट कॉमन में प्लस थ्री होता है और ऐसे प्लस टू और प्लस फोर भी होते हैं बहुत सारे कंपाउंड्स के, सॉरी कंपाउंड्स कह रहा हूँ, एलिमेंट्स के आपके यहाँ पे लेंथेनाइड सीरीज में। तो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स आपको देखने ज़रूर है, साथ साथ डी ब्लॉक भी, और एक्टिनाइड्स के बारे में भी देख लीजिएगा कि एक्टिनाइड सीरीज में कौन सा सबसे ज़्यादा होता है oxidant, oxidation states more common, most common, तो ये भी ज़रूर देख लीजिएगा आप लोग कि सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमन कौन सा होता है आपका लेंथेनाइड्स एंड एक्टिनाइड्स दोनों में। लेंथेनाइड्स में प्लस थ्री होता है, क्योंकि यहाँ पे बात आ जाती है ना कि कॉमन एंड मोस्ट स्टेबल में ऑक्सीडेशन स्टेट में यहाँ पे इसलिए आ जाती है क्योंकि आउटर मोस्ट में आपका दो इलेक्ट्रॉन्स होता है सिक्स एक्स का, सिक्स एस का दो इलेक्ट्रॉन्स होता है, तो इस वजह से ये इजीली अपना हो जाता और एक इलेक्ट्रॉन आपका फोर एफ में रहता है, तो फोर एफ में एक इलेक्ट्रॉन रहता है तो ये इजीली आपका निकल जाता है। इसके बाद आपका थोड़ा सा हाफ फील्ड और फुल फील्ड का स्टेबिलिटी का बात आ जाता है, तो जब उसका बात करते हैं हम लोग तो उसको डिटेल में अलग से हम लोग देखेंगे। फिलहाल के लिए प्लस थ्री क्यों रहता है तो मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि प्लस थ्री रहने का कारण है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आपके सिक्स एस मतलब सिक्स एस टू में और आपका फोर एफ वन में से जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, एक इलेक्ट्रॉन्स ईजिली निकल सकते हैं एक इलेक्ट्रॉन्स, तो इस कारण से होता है क्योंकि इसके वजह से हाई एनर्जी डिफरेंस आ जाता है आपका फोर एफ और सिक्स एस ऑर्बिटल्स में, तो इसके वजह से डिफिकल्ट हो जाता है इसके आगे इलेक्ट्रॉन्स निकालना, लेकिन पॉसिबल है, प्लस टू और प्लस फोर भी पॉसिबल है। इसको डिटेल में जब आप लोग स्टडी कीजिएगा डी एन एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स के चैप्टर में तो आपको वहाँ पे दिख जाएगा। तो अभी के लिए प्लस थ्री आपका करेक्ट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आपका थर्ड क्वेश्चन इक्विलिब्रियम से है, यानी चैप्टर नंबर सेवन से आपका पूछा गया है, इक्विलिब्रियम का सवाल है ये, साम्य अवस्था, यानी चैप्टर नंबर सेवन क्लास इलेवेंथ से है। तो ये क्लास इलेवेंथ एनसीईआरटी का आपका चैप्टर नंबर सेवन है, इक्विलिब्रियम साम्य अवस्था का चैप्टर से है। तो यहाँ पर पूछ रहा है क्वेश्चन में, in the following equilibrium reaction K P not equal to K C, यानी K P not equal to K C ये आपका पूछा गया है, यानी निम्नलिखित समय में से के पी नहीं बराबर के सी कौन सा होगा। तो आपके जो चार ऑप्शन है मैं दिखा देता हूँ। बहुत इजी सवाल था, एक सिंपल फार्मूला बस जानना है, वो जानने के बाद ये आपका क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाता। तो चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या है इस क्वेश्चन के। तो ऑप्शंस को हम लोग देखते हैं, तो ऑप्शंस देखते हैं चलिए।
तो ये आपके चार ऑप्शन है उस क्वेश्चन के, इसमें बताना है आपको कि निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा सम आया K P not equal to K C आपको बताना है। K P not equal to K C आपको ये बताना है इसमें। तो ये चार ऑप्शन है ए बी सी डी, ये चार आपके रिएक्शंस है। आपको बताना है कि के पी बराबर के सी किन एक रिएक्शन इसमें से है जिसके लिए नहीं होगा। तो ये निकालने के लिए आपको एक सिंपल फॉर्मूला है जो आना चाहिए। वो फॉर्मूला क्या है? तो फॉर्मूला है K P equal to K C R T delta N. ये आपका वो प्रश्न है, फॉर्मूला है जिस पे आपको ये प्रश्न सॉल्व करना है और सिंपली आपको ये क्वेश्चन बन जाएगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे मेन चीज़ है कि इक्विलिब्रियम में आपको जानना चाहिए कि डेल्टा एन वो क्या था फॉर्मूला का, जो फॉर्मूला हम लोग ने देखा उसमें डेल्टा एन क्या था। तो डेल्टा एन क्या होता है, जो आपका प्रोडक्ट साइड में जितना नंबर ऑफ मोल्स रहता है माइनस रिएक्टेंट साइड में जो आपका नंबर ऑफ मोल्स रहता है उसको हम लोग डेल्टा एन बोलते हैं। तो डेल्टा एन क्या है, वहाँ पे जो डेल्टा एन लिखे थे पावर में, प्रोडक्ट्स में जो नंबर ऑफ मोल्स होता है माइनस रिएक्टेंट साइड जो आपका रहता है उसको हम लोग डेल्टा एन निकालने में यूज़ करते हैं। और बस डेल्टा एन निकालते जाना है और डेल्टा एन का वैल्यू पुट करते जाना, आपको वो निकल जाएगा। तो फॉर्मूला आपको पता है, मैंने ऑलरेडी बता रखा है। तो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला आपका है K P equal to K C R T delta N. ये फॉर्मूला मैं ज़रूर जानता हूँ कि आप लोगों को पता होगा। के पी क्या है यहाँ, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। के सी भी क्या है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। आर आपका क्या है, तो आर आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, टी फॉर टेम्परेचर यानी टेम्परेचर का बात करें, और डेल्टा एन ऑलरेडी मैंने बता रखा है, gaseous product number of moles minus gas reactant side में जितना आपका रहता है वो। तो आइए सॉल्व करते हैं सबसे पहले इक्वेशन के लिए। सबसे पहले इक्वेशन के लिए देखना है आपको, सबसे पहले इक्वेशन के लिए देखना है आपको कि इक्वेशन क्या दे रखा है। तो बस आपको इक्वेशन में क्या मोल्स देखने हैं। तो प्रोडक्ट साइड में आपके कितने मोल्स हैं, तो प्रोडक्ट साइड में आपके दो मोल्स हैं, क्योंकि एक एन ए टू का और एक ओ टू का। तो टोटल प्रोडक्ट साइड में आपको कितने मोल्स हो गए, ये प्रोडक्ट साइड है और ये आपका रिएक्टेंट साइड है। तो प्रोडक्ट साइड में आपका कितने मोल्स हैं, तो दो हैं, और रिएक्टेंट साइड में कितने मोल्स हैं आपके, तो रिएक्टेंट साइड में भी दो मोल्स हैं। तो डेल्टा एन आपका क्या आ गया, जीरो। तो इसको फॉर्मूला में पुट करेंगे, K P equal to K C R T delta N. तो डेल्टा एन में हम लोग इसको पुट करेंगे, तो डेल्टा एन में इसको पुट करेंगे तो क्या होगा यहाँ, तो डेल्टा एन में पुट करने पे दो को ज़ीरो होगा, सॉरी ज़ीरो को पुट करेंगे हम लोग, तो ज़ीरो पुट करेंगे यहाँ, तो ज़ीरो किसी चीज़ का पावर होता है तो क्या होता है, वन हो जाता है। तो K P equal to K C हो गया, क्योंकि ये तो वन हो जाएगा क्योंकि पावर वन है, तो K P equal to K C हो गया। लेकिन हमारा क्वेश्चन में क्या पूछा है, K P not equal to K C, तो क्या ये सही आंसर है? तो नहीं, यहाँ पे K P equal to K C हो गया, तो पहला ऑप्शन हमारा गलत हो गया। आइए इसी तरह सेकंड ऑप्शन को भी देखते हैं। तो सेकंड ऑप्शन में भी डेल्टा एन निकालना है हम लोगों को, और डेल्टा एन निकालना है, तो डेल्टा एन निकालना है यहाँ पे। तो डेल्टा एन क्या निकला आपका, प्रोडक्ट साइड में आपका टू है, नंबर ऑफ मोल्स ये टू है, माइनस इधर साइड भी एक ये एक ये, तो टोटल टू हो गया, ये भी जीरो आ गया, सेम जैसे पुट किए थे K P equal to K C वाला फॉर्मूला में पुट कर दीजिए डेल्टा एन को, तो यहाँ पर भी आपका जीरो सिंपल, इसका पावर कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ पर भी K P equal to K C हो गया, ये भी आपका रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है। अब चलिए सी और डी को भी देख लेते हैं। तो सी और डी को देखते हैं, सी और डी में कितना है आपका डेल्टा एन निकल रहा है, डेल्टा एन आपका कितना है, इधर एक और ये दो, तो दो हो गया इधर, और इधर कितना है, ये भी एक है और ये भी एक है, तो इधर भी आपका हो गया दो, दो दो माइनस हो गया जीरो। तो सेम जैसे ए बी और सी में किए, यहाँ भी वैसे ही करेंगे, यहाँ भी वैसे करेंगे, तो आपका निकल जाएगा डेल्टा एन भी जीरो के माध्यम से आपका निकल जाएगा K P equal to K C. Simple है, तीनों सिंपल हुआ। अब इसका मतलब चौथा ही आंसर होगा। चलिए फिर भी इसको हम लोग करके देख लेते हैं कि सही है कि नहीं, करके देख लेते हैं। तो चौथा क्या है, चौथा आपका है टू सी ओ टू और इधर आपका टू सी और एक ओ टू है, तो इसका मतलब डेल्टा एन आपका क्या निकलेगा, दो होगा प्रोडक्ट साइड और इधर आपका तीन होगा क्योंकि दो एक ऑलरेडी इधर है और एक ओ टू का, तो तीन हो जाएगा, तो माइनस वन, तो डेल्टा एन आपका कितना हो गया माइनस वन। अब उसको फॉर्मूला में पुट करते हैं, K P equal to K C R T delta N, तो यहाँ पे कितना पुट हो जाएगा डेल्टा एन के जगह पे माइनस वन। तो अब यहाँ पे दिख रहा है के पी और के सी में अंतर, तो माइनस वन की वजह से अब वैल्यू थोड़ी अलग आएगी के पी और के सी की। तो यहाँ पर ये चौथे वाले ऑप्शन में आपको कंडीशन सेटिस्फाइड हो गया कि के पी बराबर के सी नहीं है, क्योंकि ये माइनस वन आ गया। बाकी सब में डेल्टा एन ज़ीरो था, ज़ीरो के वजह से पावर चढ़ने की वजह से सब वन हो जा रहा था, तो K P equal to K C हो जा रहा था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका डी होगा, करेक्ट आंसर आपका डी होगा, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा एन अलग निकल रहा है, माइनस वन आ रहा है, क्योंकि प्रोडक्ट दो है और रिएक्टेंट साइड तीन मॉलिक्यूल्स मोल्स है, सॉरी। तो, तो इसका करेक्ट आंसर आपका डी होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अब चौथा प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न आपका क्या है कि which one does not show mutarotation. तो यहाँ पे म्यूटा रोटेशन कौन नहीं शो करता है, तो ये चीज़ हम लोगों को देखना है। तो म्यूटा रोटेशन कौन नहीं शो करता है, तो आइए हम लोग देखते हैं कि म्यूटा रोटेशन कौन नहीं शो करता है। तो आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, plus sucrose, plus maltose, plus lactose and minus fructose. तो सबसे पहले यहाँ पर बताना है कि mutarotation does not show mutarotation. तो यहाँ does not show mutarotation का मतलब है कि यहाँ पर बात हो रहा है बायोमोलिक्यूल्स का चैप्टर्स का, यानी चैप्टर नंबर 14 आपका 14 क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर 14 का बात हो रहा है बायोमोलिक्यूल्स का। तो बायोमोलिक्यूल्स के टॉपिक नंबर 14.11 में टॉपिक जो दे रखा है वहाँ पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, एक बार जाके देखिएगा इस टॉपिक को। वहाँ पे इस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि कौन म्यूटा रोटेशन शो करेगा और कौन नहीं शो करेगा। तो यहाँ पर क्यों नहीं शो करेगा और करेगा, ये चीज़ हम लोगों को देखना है कि कौन करेगा कौन सा नहीं करेगा। तो सबसे पहले आंसर जानने से पहले आपको थोड़ा सा थ्योरी जानना होगा। तो यहाँ पे थ्योरी है म्यूटा रोटेशन का ये कि बायोमोलिक्यूल्स में कि जो रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं आपके और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं। तो रिड्यूसिंग शुगर्स वो शुगर्स होते हैं जिसमें फ्री पाया जाता है आपका एल्डिहाइड ग्रुप, एल्डिहाइड ग्रुप मतलब C H O group, and free पाया जाता है आपका कीटोन ग्रुप। कीटोन ग्रुप का मतलब हो गया आपका सी डबल बॉन्ड ओ। तो ये जो आपके ग्रुप होते हैं ये आपके होते हैं कीटोन एंड एल्डिहाइड फ्री जिसमें पाए जाएँगे वो आपका म्यूटा रोटेशन शो करेगा, यानी रिड्यूसिंग शुगर्स होगा। और जिसमें फ्री नहीं पाया जाएगा उस वो आपका नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स होगा। तो आपके जो रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं उसके एग्जाम्पल होते हैं माल्टोज, लैक्टोज, फ्रक्टोज, ये आपके रिड्यूसिंग शुगर्स के एग्जाम्पल हैं। तो मतलब ये म्यूटा रोटेशन शो करेंगे। लेकिन जो आपका सुक्रोज होता है ना वो नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स मतलब इनमें फ्री एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप नहीं होते हैं, तो ये आपका शो नहीं करेगा, नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स है ये। तो ये आपका करेक्ट आंसर वन होगा, क्योंकि सुक्रोज में फ्री एल्डिहाइड और कीटोन्स नहीं होते फंक्शनल ग्रुप्स, ये इसलिए आपका नहीं शो करेगा। और इसके भी प्रूफ करने का उसमें दे रखा है कि फेलिंग सॉल्यूशंस का टेस्ट या टॉलेंस रिएजेंट का टेस्ट जो करते हैं तो वो रिड्यूसिंग शुगर्स में ही पॉसिबल होता है, नॉन रिड्यूसिंग में नहीं होता है। Does not show any changes from Fehling solutions और टॉलेंस रिएजेंट्स। तो ये आपको चैप्टर नंबर 14 बायोमोलिक्यूल्स में आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है, टॉपिक नंबर 14.1.1 में आपको मिल जाएगा। तो ये भी बहुत इजी क्वेश्चन था आपका एनसीईआरटी से। सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी से आपको मैंने ऑलरेडी बताते जा रहा हूँ मैं कि कौन से प्रश्न कौन से पेज नंबर तक मैं बताते जा रहा हूँ, कहाँ से आए हैं, तो आप लोग एनसीईआरटी पर ज़रूर फोकस कीजिए। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, which one reacts with acetamide to give C H two N H two two. तो यहाँ पे प्रश्न क्या है, एसिटामाइड के साथ कौन सा रिएक्शन करेगा इनमें से दिया हुआ कि हम लोगों को ये प्रोडक्ट मिले। तो यहाँ पर ये बताना है कि एसिटामाइड के साथ कौन सा रिएक्ट करेगा कि हम लोग को ये प्रोडक्ट में मिले। तो एसिटामाइड के साथ इन चारों में से कौन सा पार्ट सही है ये आपको बताना है। इसका भी चलिए मैं बता देता हूँ कि कहाँ से प्रश्न पूछा गया, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन को कि कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, तो चलिए हिंदी में भी एक बार देख लेते हैं। तो इसमें आपको बताना है, इसमें आपको बताना है कि C H two N H two देने के लिए एसिटामाइड के साथ किस सा यहाँ पे दिए हुए कंपाउंड्स के साथ रिएक्शन प्रतिक्रिया करवाएंगे कि हमको ये चीज़ मिले, ये प्रोडक्ट मिले। तो ये आपका चैप्टर पूछा गया है थर्टीन से, चैप्टर नंबर थर्टीन से पूछा गया ये प्रश्न, चैप्टर नंबर थर्टीन से पूछा गया है प्रश्न, और ये आपको मिल जाएगा पेज नंबर 386 में, क्लास ट्वेल्थ के बुक में एनसीईआरटी के ये आपको मिल जाएगा प्रश्न। वहाँ पे दे रखा है एक हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन में हम लोग एक रिएजेंट यूज करते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं, B R two and N O H. ये तो हम लोग देख रहे थे अभी कि ये रिएजेंट जो होता है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन के लिए। तो ये आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि कौन से चैप्टर में आपको कौन से पेज नंबर पे मिल जाएगा। तो ये जो आपका रिएक्शन होता है इसमें क्या होता है कि एक एसिटामाइड, यानी एसिटामाइड का क्या फॉर्मूला होगा, C double bond O N H two, ये आपका एसिटामाइड हो गया। तो एसिटामाइड में हम लोग B R two plus N O H को डालेंगे तो ये जो हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन है, इसमें क्या होता है कि हम लोग प्रिपेयर करते हैं प्राइमरी अमीन्स। प्राइमरी अमीन्स को हम लोग बनाते हैं, यानी प्राइमरी अमीन्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं, और ये एक प्राइमरी अमीन्स है। तो प्राइमरी अमीन्स बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं इस रिएक्शंस को। इसमें क्या होता है कि इसका एलिमिनेशन हो जाता है, ये जो आपका होता है ना, इसका एलिमिनेशन हो जाता है आपका। तो जस्ट आपका एलिमिनेट होके ये क्या बनाता है, तो एलिमिनेशन के बाद सिंपली आपका ये C H three N H two रहता है, बीच वाला जो पोर्शन होता है वो आपका एलिमिनेट हो जाता है। तो ये स्पेशल नेम रिएक्शन है हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो इसमें हम लोग प्राइमरी एमीन्स बनाने के लिए यूज करते हैं, मतलब जो भी कार्बन लेंगे उससे एक कार्बन लेस कर दीजिए वो आपका बनेगा। तो यहाँ पे एक कार्बन लेस होके ये आपका आंसर आ गया। तो आंसर टू होगा N O H plus B R two. तो यहाँ ये कहीं भी आपको लिखे हुए मिले तो आपको सीधे बोलना है कि ये एक नेम रिएक्शन है और क्या बनाने के लिए, प्राइमरी एमीन्स बनाने के लिए आपका जो यूज होता है वो है आपका हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो चलिए मैं ये क्वेश्चन भी डील कर लिया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो आइए देखते हैं अब question number six. Question number six में पूछ रहा है which class does not consist of homopolymers. ये होमोपॉलीमर्स होगा, होमोपॉलीमर्स हो गया। तो हम लोग देख रहे थे अभी कि ये रिएजेंट जो होता है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन के लिए। तो ये आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि कौन से चैप्टर में आपको कौन से पेज नंबर पे मिल जाएगा। तो ये जो आपका रिएक्शन होता है इसमें क्या होता है कि एक एसिटामाइड, यानी एसिटामाइड का क्या फॉर्मूला होगा, C double bond O N H two, ये आपका एसिटामाइड हो गया। तो एसिटामाइड में हम लोग B R two plus N O H को डालेंगे तो ये जो हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन है इसमें क्या होता है कि हम लोग प्रिपेयर करते हैं प्राइमरी अमीन्स। प्राइमरी अमीन्स को हम लोग बनाते हैं, यानी प्राइमरी अमीन्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं, और ये एक प्राइमरी अमीन्स है। तो प्राइमरी अमीन्स बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं इस रिएक्शंस को। इसमें क्या होता है कि इसका एलिमिनेशन हो जाता है, ये जो आपका होता है ना, इसका एलिमिनेशन हो जाता है आपका। तो जस्ट आपका एलिमिनेट होके ये क्या बनाता है, तो एलिमिनेशन के बाद सिंपली आपका ये C H three N H two रहता है, बीच वाला जो पोर्शन होता है वो आपका एलिमिनेट हो जाता है। तो ये स्पेशल नेम रिएक्शन है हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो इसमें हम लोग प्राइमरी एमीन्स बनाने के लिए यूज करते हैं, मतलब जो भी कार्बन लेंगे उससे एक कार्बन लेस कर दीजिए वो आपका बनेगा। तो यहाँ पे एक कार्बन लेस होके ये आपका आंसर आ गया। तो आंसर टू होगा N O H plus B R two. तो यहाँ ये कहीं भी आपको लिखे हुए मिले तो आपको सीधे बोलना है कि ये एक नेम रिएक्शन है और क्या बनाने के लिए, प्राइमरी एमीन्स बनाने के लिए आपका जो यूज होता है वो है आपका हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो चलिए मैं ये क्वेश्चन भी डील कर लिया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो आइए देखते हैं अब। तो, तो आइए अब सिक्स नंबर क्वेश्चन को डील करते हैं हम लोग। तो सिक्स नंबर क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है which class does not consist of homopolymers, यानी होमोपॉलीमर किस वर्ग में नहीं आते हैं इन चारों दिए हुए आपके ऑप्शंस में। तो यहाँ होमोपॉलीमर्स हो गया, एक बार करेक्ट कर लीजिएगा, होमोपॉलीमर्स। होमोपॉलीमर्स यानी ये आपको सवाल देखते ही समझ में आएगा कि पॉलीमर चैप्टर यानी चैप्टर नंबर फिफ्टीन का आपका क्लास ट्वेल्थ से पूछा गया। तो इस एक बार इस चैप्टर को भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका Paramedical के लिए। पॉलीमर्स से सवाल हर साल हो सकते हैं, पूछे भी जाते हैं, अल्टरनेट साल में पूछे भी जाते हैं, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो जितने भी चैप्टर्स मैंने क्वेश्चन नंबर वन से लेके अभी तक बताए आपको, वो सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। तो उस चैप्टर्स को भी आपको देखना है और डिटेल में अगर आपको पढ़ना है तो आप लोग हमारे ऑनलाइन जूम क्लासेस जो चलते उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। उसका आपको पता ही है कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है। आइए इसको क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा है कि होमोपॉलीमर्स इनमें से कौन नहीं है, तो कौन नहीं है ये बताना है हम लोगों को। तो सबसे पहले सेल्यूलोज देखते हैं। तो चलिए बताइए सेल्यूलोज में कौन सा मोनोमर्स होता है। तो सेल्यूलोज में ग्लूकोज होता है, तो सिर्फ ग्लूकोज से ही बना हुआ रहता है सेल्यूलोज, तो इसमें बस एक प्रकार के होते हैं, तो ये मोनोमर हो गया, होमो नहीं हुआ। तो सिंपल एक मोनोमर है इसमें, तो सेल्यूलोज है। अब आइए नेचुरल रबर में देखते हैं, तो ये ऑप्शन गलत है। नेचुरल रबर में देखते हैं तो नेचुरल रबर किस चीज़ से बना हुआ रहता है, आइसोप्रीन से। तो आइसोप्रीन ओनली, मतलब ये बस आइसोमर आइसोप्रीन से बना हुआ रहता है, तो ये भी रॉन्ग है, ये भी एक हो, आ, इस सिंगल सिंगल मोनोमर से बना हुआ है। आइए अब देखते हैं थर्ड ऑप्शन को, प्रोटीन्स। तो प्रोटीन्स है आरएनए, डीएनए, अलग-अलग टाइप्स के से बना हुआ रहता है, तो इसमें आपका होमोपॉलीमर्स नहीं है। ये दोनों आपके होमोपॉलीमर्स थे, मतलब सेम मोनोमर, सेम मोनोमर्स है, तो ये आपके ग्लूकोज एंड आइसोप्रीन आपके सेम में आ गए। लेकिन प्रोटीन्स में हेट्रो, हेट्रोपॉलीमर्स हो जाते हैं, मतलब एक से different types of monomer units होते हैं।
और आइए चौथा में भी चलिए देख ही लेते हैं, नाइलॉन दे रखा है, नाइलॉन सिक्स। तो नाइलॉन सिक्स आपका क्या होता है? तो नाइलॉन सिक्स आपका कैप्ट्रोलैक्टम से बनता है। कैप्रोलैक्टम यानी कैप्ट्रोलैक्टम और वाटर मिला के हम लोग रिएक्शन कराते हैं तो नाइलॉन सिक्स बनता है। और ये भी आपका एक मोनोमर है, तो बस इसमें सिंगल है, तो ये भी आपका होमोपॉलीमर्स में आ जाएगा। तो एक ही है जो प्रोटीन है जो आपका होमोपॉलीमर्स में नहीं आ रहा है, हेट्रो में आ रहा है, क्योंकि प्रोटीन्स आपके बहुत चीज़ों से बनी हुई रहती है, अल्फा अमाइनो एसिड्स। तो अल्फा अमाइनो एसिड्स में भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, इक्कीस शायद पार्ट्स होते हैं, तो इक्कीस से ज़्यादा पार्ट्स होते हैं अल्फा अमाइनो एसिड्स के। तो ये आपका हेट्रोपॉलीमर्स में चला जाएगा। तो करेक्ट आंसर आपका थर्ड हो जाएगा प्रोटीन्स। ठीक है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करना है आप लोगों को। तो चलिए अब next question, question number seven देखते हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। इसमें पूछा गया है कि विच मॉलिक्यूल इज लीनियर. तो इसमें लीनियर कौन सा मॉलिक्यूल है, इनमें से कौन सा अणु है जो लीनियर है, कौन सा अणु है रैखिक है, ये देखना हमको। आइए देखते हैं कौन सा मॉलिक्यूल रैखिक है, मतलब स्ट्रेट है। तो ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा आपका अणु रैखिक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको देख रहे होंगे। चलिए आप ही लोग ट्राई कीजिए सबसे पहले कि क्या होगा आंसर। चलिए मैं फाइव सेकेंड्स देता हूँ आप लोगों को, देखिए कौन सा होगा सही answer, A B C D में से कौन सा होगा, ट्राई कीजिए। मुझे पता है कि अधिकतर लोग बी को बोलेंगे करेक्ट आंसर है, क्योंकि सिंगल बॉन्ड है तो सर बी ही होना चाहिए, बाकी सब में तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड लगे हुए हैं, तो ये तो नहीं हो सकता है। बी में सिंपल सिंगल बॉन्ड है सारे, तो आप लोग सब हो गलत, ये नहीं होगा, क्योंकि रैखिक पूछ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बी हो जाएगा कि सिंपल सिंगल बॉन्ड्स है, बाकी सब में डबल ट्रिपल बॉन्ड है, तो वो गलत है। यहाँ पे हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन का बात होगा, किसका, तो कार्बन का सेंट्रल एटम जो बीच में दे रखा उसका बात होगा आपका हाइब्रिडाइजेशन का। तो हाइब्रिडाइजेशन का बात कहाँ से हम लोग करते हैं, तो चैप्टर नंबर हम लोग फोर से करते हैं। तो हाइब्रिडाइजेशन का चैप्टर नंबर फोर यानी क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर फोर से हम लोग बात करते हैं। तो हम लोग देख रहे थे कि सेकंड वाला ऑप्शन तो होगा नहीं, तो अब कैसे पता करेंगे हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है। तो हाइब्रिडाइजेशन का क्या सिंपल फंडा है कि कार्बन का हमको हाइब्रिडाइजेशन देखना है हर चीज़ में, सेंट्रल में जो बीच में है तो उसका सेंट्रल एटम का बीच में देखना है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि जो एस पी थ्री रहता है, एस पी टू रहता है और एस पी रहता है हाइब्रिडाइज कार्बन, उसका क्या बॉन्ड एंगल होगा। तो बॉन्ड एंगल एस पी थ्री का नॉर्मल में कितना रहता है, वन ज़ीरो नाइन पॉइंट ज़ीरो फाइव डिग्री ये आपका रहता है एस पी थ्री का, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम लोग एस पी टू का। तो एस पी टू का हम लोग देखेंगे तो हम लोग देख रहे थे कि बी ऑप्शन आपका होगा नहीं, तो अब हम लोग कैसे जानेंगे कि हाइब्रिडाइजेशन का यूज़ कैसे होगा यहाँ पे, यानी chapter number four chemical bonding and molecular structure class eleventh का जो चैप्टर नंबर फोर है उससे है ये हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन का सवाल। तो हमको यहाँ पे जानना पड़ेगा सेंट्रल एटम जो कार्बन का दे रखा है उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है। तो S P three, S P two और एस पी, ये तीन होते हैं। तो एस पी का, एस पी टू का, एस पी का क्या होता है बॉन्ड एंगल। तो एस पी का होता है one zero nine point five degree, S P two का कितना होता है वन ट्वेंटी डिग्री और एस पी का कितना होता है वन एटी डिग्री। तो लीनियर होने के लिए वन एटी डिग्री होना ज़रूरी है। तो एस पी, एस पी कौन शो करता है, तो एस पी आपका क्या शो करता है, ट्रिपल बॉन्ड आपका एस पी शो करता है, एस पी टू आपका डबल बॉन्ड शो करता है यानी कार्बन कार्बन के बीच में, और एस पी थ्री आपका क्या शो करता है, कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड। तो यहाँ पे हम लोगों को देखना है कि डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड, ये क्लियर हो गया होगा आपको। तो यहाँ पे देखना है कि ट्रिपल बॉन्ड कहाँ पे, तो ट्रिपल बॉन्ड आपको इस क्वेश्चन में देखना है, ट्रिपल बॉन्ड आपको दो जगह पे दे रखा है, एक यहाँ ए ऑप्शन में और एक सी ऑप्शन में। लेकिन यहाँ पे सेंट्रल एटम का बात करना है जो बीच में है, टर्मिनल का नहीं, टर्मिनल का बात नहीं करना है, यहाँ सेंट्रल का करना है, जो सेंटर में उसका, टर्मिनल्स वाले का कार्बन एटम्स का हमको हाइब्रिडाइजेशन का बात यहाँ नहीं करना है। तो यहाँ पे बचा क्या, ए ऑप्शन। तो ए ऑप्शन में ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड मतलब S P, S P hybridise carbon, तो 180 रहेगा इसका एंगल, बॉन्ड एंगल। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। बी सी डी सब रॉन्ग होंगे। तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन का मदद से सॉल्व करना था, इसका भी चैप्टर मैंने आपको बता दिया, चैप्टर नंबर फोर क्लास इलेवेंथ, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आइए अब आज का आखिरी यानी paramedical में क्वेश्चन नंबर एट जो आखिरी प्रश्न था वो डिस्कस करते हैं। और इस साल का यानी 2020 जो इससे पिछले साल वाला एग्ज़ाम हुआ था paramedical का, कंप्लीट हो जाएगा हमारे chemistry का आठों क्वेश्चंस जो पूछे गए थे। तो ये क्वेश्चंस क्या है, तो वैल्यू दे रखा है आपको डेल्टा एच और डेल्टा एस की, और आपको बताना है डेल्टा एच और डेल्टा एस की वैल्यू दे रखी है आपको, यानी डेल्टा एच का वैल्यू कितना दे रखा है 170 kilo joules and delta S का आपको वैल्यू दे रखा है 170 जूल्स पर केल्विन। और एक रिएक्शन दे रखा है आपको, ये फॉर द रिएक्शन ग्रेफाइट है कार्बन का प्लस CO2 gas मिलकर दो CO2 gas बनाते हैं। ये रिएक्शन बस जस्ट ऐसे दे रखा है और इसका आपको बताना है कि रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होगा, कौन से टेम्परेचर पे होगा। तो ये चार टेम्परेचर दे रखा है आपको, चार टेम्परेचर का वैल्यू है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर आपको पढ़ना होगा, यानी ऊष्मागतिकी क्लास इलेवेंथ में चैप्टर नंबर सिक्स थर्मोडायनेमिक्स, वहाँ से ये प्रश्न पूछा गया। बहुत सरल प्रश्न है, बस आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए। डेल्टा एच यहाँ कितना है 170 किलो जूल्स और डेल्टा एस कितना दे रखा है ये, तो आपको बस बताना है एट विच टेम्परेचर ये एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगा। तो सबसे पहले स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के लिए क्या होता है, तो सबसे पहले एक फार्मूला होता है स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के लिए। स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के लिए क्या होता है, delta G equal to delta H minus T delta S. ये एक फार्मूला होता है जो हमने पढ़ रखा है पहले से, Gibbs energy, enthalpy of heat, temperature और स्पॉन्टेनियस सिटी का। तो यहाँ पे हमको क्या करना होगा, तो हमको पता रहता है कि एट इक्विलिब्रियम क्या होता है फॉर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। सबसे पहले जान लीजिए स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के लिए हमको सबसे पहले जो स्पॉन्टेनियस है तो उसके लिए क्या होना चाहिए, डेल्टा जी आपका नेगेटिव होना चाहिए। तो डेल्टा जी का वैल्यू अगर नेगेटिव में आ रहा है तभी वो रिएक्शन आपका स्पॉन्टेनियस है। तो आपको ये पता होना चाहिए स्पॉन्टेनियस कब होगा। तो सबसे पहले ये देखते हैं स्पॉन्टेनियस कब होगा। तो स्पॉन्टेनियस होने के लिए सबसे पहले डेल्टा जी आपका नेगेटिव होना चाहिए। आइए अब आगे देखते हैं उसके बाद क्या कंडीशन लगाना होगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अब आपको क्या करना होगा कि जानना होगा कि एट इक्विलिब्रियम, जब इक्विलिब्रियम होते हैं यानी साम्य अवस्था या साम्य बोलते हैं सिंपली, तो इक्विलिब्रियम पे आपका क्या होता है, delta G equal to zero हो जाता है। इक्विलिब्रियम पे आपका delta G equal to zero हो जाता है। इसका मतलब जो इक्वेशन पहले हम लोग देखे थे, ये वाला equation delta G equal to delta H minus T delta S, तो ये जीरो हो गया ये वाला पार्ट। तो क्या होगा, तो delta H equal to T delta S, क्योंकि ये माइनस में था तो उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये चीज़ आया। अब इस चीज़ का मदद से हम लोगों को निकालना है, वैल्यू पुट करना है डेल्टा एच और डेल्टा एस का। तो डेल्टा एच और डेल्टा एस का बस वैल्यू पुट करना है। तो डेल्टा एच कितना है 170 किलो जूल्स और डेल्टा एस आपका कितना है 170 जूल्स पर केल्विन। ठीक है, आइए सॉल्व करते हैं इसको।
तो उस फार्मूला में पुट करेंगे, यानी delta H equal to T delta S, तो आपका टेम्परेचर क्या निकलेगा, 170 किलो जूल्स डिवाइडेड बाई 170 जूल्स पर केल्विन। तो ये काटेंगे हम लोग, तो 170 इंटू टेन का पावर थ्री डिवाइडेड बाई 170, तो ये कट के कितना हो जाएगा आपका टेन का पावर थ्री। तो टेम्परेचर कितना आ गया, टेन का पावर थ्री यानी एक हज़ार केल्विन। तो अब ये एक हज़ार केल्विन का कहने का क्या मतलब है, जो फार्मूला था ये वाला, इस फार्मूला के मदद से और इस फार्मूला के मदद से हमको बताना है कि एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए सबसे पहले मैंने क्या बताया, डेल्टा जी नेगेटिव होना चाहिए। तो नेगेटिव लाने के लिए डेल्टा जी को हम लोग को, डेल्टा जी को नेगेटिव लाने के लिए हमको इससे बड़ा टेम्परेचर रखना होगा, तभी जाके आपका यहाँ जब वैल्यू पुट कीजिएगा टेम्परेचर का, तो ये चीज़ आपका नेगेटिव वाला पोर्शन बड़ा हो जाएगा, डेल्टा एच से ज़्यादा हो जाएगा, तब जाके आपका ये आएगा। तो आपको देखना है कि जो आपका टेम्परेचर ये जो निकला ना, ये इक्विलिब्रियम पे निकला, यानी एट इक्विलिब्रियम मतलब हज़ार, हज़ार केल्विन पे आपका वो रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे रहेगा। तो इक्विलिब्रियम से हटाकर उसको स्पॉन्टेनियस करने के लिए आपको नेगेटिव वैल्यू लाना पड़ेगा। तो उसके लिए इससे जब ज़्यादा बड़ा टेम्परेचर लेंगे तभी जाके आपका वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा और डेल्टा जी आपका नेगेटिव निकलेगा इस वाले हिसाब से। तो इसके लिए हमको यहाँ देखना है कि कौन-कौन सा दे रखा है हमको। तो यहाँ पे हज़ार से बड़ा टेम्परेचर कौन सा है, तो मात्र एक दिख रहा है हमको, तो हज़ार से बड़ा। इसको आप लोग न्यूमेरिकली भी सॉल्व करके दिखेगा तो सब में पॉजिटिव आएगा आपका। इन तीनों ऑप्शन के लिए जब आप टेम्परेचर डाल के इस वाले फॉर्मूले में चेक कीजिएगा। चलिए मैं वर्क आपको दे देता हूँ, बैठ के आपको सब वैल्यू जो आपको दे रखा है ये वाला वैल्यू सब पुट कीजिएगा और एक एक करके एक एक टेम्परेचर को पुट कीजिएगा इस इक्वेशन पे, देखिएगा सबके लिए पॉजिटिव वैल्यू आएगा आपका डेल्टा जी का। तो जिसके लिए पॉजिटिव आएगा तो वो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपका नेगेटिव वैल्यू आएगा, तो इसके लिए आपका नेगेटिव वैल्यू आएगा, तो इसलिए क्योंकि ये हज़ार से बड़ा है, ठीक है, ये हज़ार से बड़ा है टेम्परेचर, तो इसके लिए आपका ये थर्ड ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ हम लोग आठों क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। चलिए, अच्छा लगा होगा आप लोगों को। Take care, bye bye.